मैं मासुपांडे क्लास 7th मैथ के इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ आज हम लोग देखेंगे इस वीडियो में सेकेंट सेप्टर जिसका नाम है फ्रेक्शन एंड देसिमल तो सरसे पहले हम डिफाइन करेंगे कि फ्रेक्शन क्या होता है देन में डिफाइन करेंगे डिशिमल क्या होता है तो आएए अपने रेशन के स्टार्ट करते हैं देखें डिफिनिशन की बात करें तो डिफिनिशन में इस फ्रेक्शन की डिफिनिशन का है तो फ्रेक्शन इस नंबर रिपरजेंट पार्ट आफ ए होल friction की क्या एक number है जो की एक whole number का part होता है ठीक है हमने क्या बोला कि friction गी एक number है जो की एक whole number का part होता है जैसे मैं बोल दूँ कि one क्या है one एक whole number है one आपका whole number है अब whole number के part को देखे तो whole number का part क्या होगा इदि हम एक को one को two part में divide कर दे तो क्या होगा 1 by 2 और 1 by 2 होगा नो तो यहाँ देखिए यह एक whole number था इस whole number का part है 1 by 2 और 1 by 2 तो 1 by 2 ही क्या है fraction है इसलिए कहते हैं हम क्या कहते हैं कि fraction is a number that represents a part of whole whole number का एक part होता है fraction लिखते हैं वक्त हमेशा हम दिहान देते हैं कि fraction को हम p upon q के form लिखते हैं मतलब कि p upon q के form में होना चाहिए fraction जहां पर q की value कभी भी 0 नहीं होनी चाहिए q की value 0 होगी तो क्या होगी देख लेते हैं जैसे कि माल लिए यहां हमने लिखा 1 by 2 यदि हम 1 by 0 लिखें तो यह fraction नहीं होगा 1 by 0 लिखा हुआ है तो यह fraction नहीं होगा क्योंकि definition में साफ साब बोला हुआ है कि कभी भी q के जगव अपर 0 नहीं होना चाहिए p के जगव पर चाहिए जो भी value रख लें चलेगा लेकिन Q के जगापट जीरो नहीं होना चाहिए तो यह friction का definition यह जिसको आप लोग याद कर सकते है आगे चलते हैं आगे बात करते हैं Friction के टाइब की तो Friction की टाइब की बात करेंगे तो यहाँ पर team प्रकार के Friction होते हैं कौन कौन से देखते हैं तीन प्रकार के फ्रिक्षन की बात करेंगे हम लोग देखिए पहला है प्रापर फ्रिक्षन दूसरा है आपका इंप्रापर और तीसरा है निक्स फ्रिक्षन पहला क्या है आपका प्रापर फ्रिक्षन दूसरा इंप्रापर और तीसरा है आपका मिक्स फ्रिक्षन समझ में आ हैं तो आएए हम पहले आपको डिफाइन करते हैं प्रापर फ्रिक्शन क्या होता है देखी सरसे उफ़ल्रопर क्योंतर है कि रिखी हो यह है mod। देने ने हैं यहां इंप अध्यान दियेगा यहां पर ऑपां q है यहां P को क्या बोलते है P को निमिनेटर बोलते है तथा Q को क्या बोलते है D निमिनेटर बास्वन में आई यहाँ पर P को निमिनेटर बोलते है और Q को D निमिनेटर तो आप इसको ऐसे लिख सकते है क्या लिखेंगे यहाँ पर लिख लेंगे निमिनेटर और यहाँ आप लिख लेंगे क्या denominator ओके denominator यह आपको बाते सबन में आई होंगे सिखिन आई है आगे चलते हैं आगे देखते हैं हम लोग proper fiction की बात करते हैं कि proper fiction क्या होता है proper fiction में देखिए जैसा कि आपको पता हुआ denominator किसे कहते हैं और D numerator किसे करते हैं तो proper friction की definitions की बात करते हैं तो लिखा हुआ देखिए सबसे पहले कि friction whose numerator are less than the D numerator ठीक है numerator क्या होता है D numerator से छोटा हो एभी ऐसा friction आपके पास लिखा हो या फिर कहीं आसपास हो तो ऐसे friction को बोलते हैं proper friction जैसे की examper के तोर पर देख लिजिए जैसे मैं बोल दूँ 1 by 2 तो 1 by 2 में क्या है 1 क्या है numerator है और 2 क्या है D numerator है 1 numerator है और 2 आपका D numerator है तो बताइए numerator यहाँ पर जो numerator है वह क्या है छोटा है जिदर मुग खुला रहता है उसको बड़ा बोलते हैं ठीक न तो यहन के तरफ मुग बंद है यानि numerator छोटा है और D numerator यानि इसको हम D N कर देते हैं clear D N के तरफ मुग क्या है खुला हुआ है तो इसको हम लोग बड़ा बोलते हैं confusion रहता है बच्चों को और D numerator बड़ा है तो यहां पर example के तरफ पर 1 by 2 हो गया और भी कई सारे example सुच सकते हैं किसे मैं बोल दूँ 5 by 7 तो 5 by 7 भी क्या है यह भी क्या है आपका improper friction प्रापर friction है बास सुन्या रहे न उसको बाद और example ले सकते हैं और example की बात कर लें तो जैसे लिस सकते हैं क्या जैसे मैं बोल दूँ कि 5 by 10 बताओ यह प्रापर है तो कहें कि हाँ यह प्रापर है ठीक ना कभी कभी इसको हम काटेंगे भी कि काट की छोटा भी बना सकते हैं जैसे माले यह 5 होग जा 5 और 5 टू जा 10 तो बास हो जाए यह सारी एक्जामपल किसके हैं प्रापर फ्रिक्षन की मैं भी प्रापर फ्रिक्षन समझ में आगे होगा कि प्रापर फ्रिक्षन क्या होता है क्लियर डिफिनिशन प्रापर फ्रिक्षन की याद कर लिजएगा और example यह रहा आगे आते हैं improper friction की बात करते हैं improper friction सीधे proper friction का उल्टा होता है इसमें numerator जो होता है वह बड़ा होता है किसी से denominator से ठीक उसका उल्टा जैसे कि दिखें हैं definition लिखावागा friction with the numerator is either equal to or greater than यानि numerator या तो equal भी हो सकता है या तो greater भी हो सकता है किसी से denominator से उसे बोलते हैं improper friction जैसे क्या यह example समझते हैं मैं लिख दूँ मैं लिख दूँ 5 by 2 5 by 2 अब बताए 5 क्या है numerator है तो denominator बड़ा है ने किसे denominator से तो यह क्या होगी आपका improper friction मैं बोल दूँ 7 upon 7 तो यह भी क्या है यह भी आपका हो जाएगा improper friction कट के क्या हो जाएगा आपका 1 तो 1 क्या है आपका improper friction यह भी आपको पूच दिया जा कि 5 क्या है proper या improper तो क्या कहेंगे आप कहेंगे improper friction है समझाया यह कोई भी number दे लिखा हो तो हम उसको क्या बोल सकते हैं improper fraction बोल सकते हैं इस तरीके का clear और example ले लेते हैं improper fraction में जैसे कि मा लिख लूँ कि 10 upon 7 ये भी क्या है आपका improper fraction मतलब कि numerator बड़ा होना चाहिए किस से denominator से इतना समयाया proper fraction क्या होता है और improper fraction क्या होता है आगे आते हैं third type दिखते हैं मिक्स फ्रेक्शन की बात करें तो लिखा हुआ दिके डिफिनिशन इसका कि एक कंबिनेशन और प्रॉपर फ्रेक्शन एंड ए होल लंबर is called a mix friction मतलब कि एक प्रॉपर फ्रेक्शन हो और एक होल लंबर हो दूनों की कंबिनेशन को हम क्या बोलते हैं mix friction जैसे की देख लीजिए मैं इसे बोसकता हूं प्रॉपर फ्रेक्शन में क्या होता था नुमिनेटर छोटा होता था दी नुमिनेटर से तो मैं लिख दून बाई टू और होल लंबर मैं यहां लिख देता हूं 1 तो यह क्या हो गया आपका mix friction इसे बोलेंगे 1 hole 1 by 2 और लिख देता हूं 3 hole 2 by 5 इसको क्या बोलेंगे 3 hole 2 by 5 यह भी क्या है आपका mix friction है बासोन यहां गई mix friction क्या होता है mix friction whole number और proper friction का combination होता है में भी समझ में आया होगा आपको example और आप ऐसे ले सकते हैं और एक बात बता दें आपको कि आप mix friction को अन्य सारे friction में भी बदल सकते हैं जैसे कि आप mix friction को friction में बदल सकते हैं जैसे दि लिखा हो हमने लिखा 3 hole 1 by 2 ऐसे लिखा है 3 hole 1 by 2 लिखा हुगा है अब मैं कहूँ इसको कि mix friction से अटाओ और शिर्फ only proper friction में या फिर improper friction में चेंज करो तो क्या करेंगे इस तोर ध्यास सुनीगा यह बहुत बेसिक चीज है इस 2 का multiply करते हैं 3 में तो कितना हो जाएगा 3 2 जा 6 clear और जो आता है उसको add कर लेते हैं numerator में तो कितना हो जाएगा 3 2 जा 6 और 1 7 7 by 2 तो यहाँ पर यह भी और यह भी दोनों same लिखा हुआ है बासोन में आ गई कैसे change करते हैं आएगे और example लेते हैं इस चीज़ों को समझ जाएगे माली जो लिखा हो 5 whole 2 by 3 इसको लिखना हो तो इसको कैसे लिखेंगे तो 3 का multiply 5 में करेंगे तो 5 3 जा 15 15 आया अब 15 में 2 को add कर कितना हो जागा 17 17 by 3 clear mix fraction को ऐसे भी fraction में लिख सकते हैं अब हम देखेंगे कि जो भी fraction है उस पर कौन-कौन से operations हो सकते हैं ओके आईए अब हम देखेंगे कि fraction पर operation कौन कौन से होगे यहाँ तक आप लोग definition याद कर लिजेगा हम लोग देखते हैं addition operation addition operation देखने के लिए हम दो fraction लेते हैं क्या लेते हैं दो fraction तो हम ऐसा fraction लेंगे जिसका कि denominator सेम है तो हमने पहला fraction लिया माल लिए 1 by 2 और एक और fraction लिया 1 by 2 इस condition में दोनों का denominator सेम है सेम होने के condition में क्या करते हैं आप direct दो लिख देंगे हैं फिर 2 और उपर का direct add कर देंगे 1 1 2 direct सोन्य चीज़े ना direct add कर देंगे यदि कब denominator सेम हो तब एक और question लिखा हो 2 upon 5 और और लिखा हो यहाँ पर 3 upon 5 ऐसे लिखा हो चीज़े 2 upon 5 और 3 upon 5 लिखा हो तो क्या करेंगे इस condition में भी आप आराम से नीचे 5 लिख देंगे यहाँ और उपर का direct add कर लेंगे तो क्या हो जागा यह 5 upon 5 बात समझ में आ रही है यह कब है जब denominator सेम होगा तब आईए और देखते हैं आगे एक्जामपल यह देखिए यह दो question है इसको solve करना हो तो क्या करेंगे पहले बाले में आराम से इसका denominator 2 लिख लेंगे ठीक है यह कैसे 2 लिख आ जा रहा है इसके लिए आपको समझ में आएगा जो हम आगे बताएंगे तब आराम से 2 लिख लिए दोनों में सेम है तो लिख लिजिए उसके बाद direct ऊपर add कर लिजिए त्री और 6 कितना हो जाएगा 9 डायक्ट 9 अपन्टू एंसर हो जाएगा इसका अजियम नहीं देख्या हो जाएगा इसके निशिक क्या लिखेंगे 7 और उपर क्या होगा direct add कर देंगे तो 5 और 4 यह हो जाएगा 9 9 by 7 direct समझ में आ रहा है न कैसे जब denominator स्यम हो तब solve करते हैं अब आएए देखते हैं जब denominator स्यम नहीं होता है तब कैसे solve करते हैं देखिए question ने ऐसे दिया हो 2 upon 5 प्लस 3 upon 4 तो इसको add करें के लिए क्या करेंगे question ने करना आप आराम से एक पर लाइंड रहा करेंगे नीची क्या करेंगे 5 में 4 का multiply कर देंगे तो कितना होगा 5 4 या 20 कितना होगा 5 4 या 20 बास वो जा रहे हैं न 5 4 या 20 अब देखिए अब 4 का multiply 2 में होगा 4 का multiply 2 में तो कितना होगा 10 टिन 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 8 कि फो टूज एक इतना उता है इट प्लस है अब फाइब का मिल्टिप्लाइब थी में फाइब पूचेएगा थी के पास तो कितना हो जाएगा 53 जा कि फिफ्टीं बास ओन नहीं आ रही हो आप अब एड करेंगे तो कितना हो जाएगा 23 3 by 20 यह answer हो जाएगा तो कैसे solve हुआ सौन में आया वाले हमने क्या किया इन दोनों का multiply 20 उसके बाद क्या किया 4 का multiply 2 में तो कितना हो गया 8 फिर हमने क्या गया 5 का multiply 3 में तो कितना हो गया 15 15 दोनों को add किया 23 upon 20 समझे आया और दीजे पहले line ड्रा करेंगे फिर हमने क्या लिखेंगे 5 में 2 का multiply करेंगे तो कितना हो जागा 5 टूजा 10 बाद सौन में आ रही है कितना हो गया 10 अब 5 का multiply 1 में करेंगे तो 5 होंजा 5 5 होंजा 5 प्लस प्लस का sign है तो प्लस का sign लगाए माइनस का sign होता तो माइनस का sign लगाते प्लस है तो प्लस लगाएंगे तो का multiply 3 में करेंगे तो कितना हो जागा 2,3 या 6 जहाँ दीजेगे का multiply करेंगे 6,5,11 अपन 10 बाद सौन गया कैसे करेंगे वीडियो को push करके आप लोग ये question लगाईए जिसे लिखाओ 2 अपन 5 और 4 अपन 3 ठीक है तो वीडियो को push करके लगाएंगे आईए आगे हम लगाते हैं तो क्या करेंगे यहां लिखेंगे 15 5 का multiply 3 में कितना होगा 15 उसके बाद 3 का multiply 2 में 3 का multiply 2 में ये कितना हो जागा 6 और 5 का multiply 4 में तो 5 4 जा 20 ये कितना हो जागा 26 अपन 15 ये हो जागा answer बात समझ में आ रही है कैसे solve हो रहा है तो ये से solve करते हैं लोग friction को हमने दोनों बताए आपको जब denominator same हो तब और जब दी numerator same हो तब और जब denominator same नहीं हो तब दुनों दरीके के friction को add करके आपको बताया अब मैं आपको कुछ question दे दे रहा हूँ आप उसको solve कीजिएगा आए एक example और देख लिते हैं ये कुछ homework based question है जिसको आप लोग खुद से solve कीजिएगा फिर मिलेंगे next वीडियो में नए concept के साथ तब तके के लिए बाई बाई टेक केर